BHAGAT TECHNO IT SOLUTION में आपका स्वागत है। मैं आदित्य पंडित और मैं आज आप लोगों को GeM पे MSME या UDYAMI, जो अभी MSME UDYAMI हो गया, वो अपडेट कैसे करेंगे GeM के पोर्टल में, उसके बारे में बताऊँगा। यदि आपने MSME पहले का सर्टिफिकेट है तो भी चलेगा, या UDYAMI का आपका नया रजिस्ट्रेशन बना है तो UDYAMI आपने MSME से UDYAMI बना लिया है और UDYAMI को आपको यहाँ पे अपडेट करना है तो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको कैसा सब। मैं यहाँ पे GeM के साइट पे लॉगिन हो चुका हूँ और मेरे प्रोफाइल पे जाऊँगा और यहाँ से मेरा ये UDYAMI का सर्टिफिकेट है। यदि आपको UDYAMI का सर्टिफिकेट नहीं पता तो देखिए इस तरीके UDYAMI का सर्टिफिकेट होता है जहाँ पे वो आपको नंबर मिलता है, जो एम एच टू सिक्स है मेरा, तो आपको ये सर्टिफिकेट देखिए देखने को मिल रहा है। तो मुझे यहाँ पे uam नंबर, अब ये UDYAMI का नंबर्स और अभी जो नया सर्टिफिकेट्स मुझे मिला है UDYAMI, ये दोनों का डिफरेंस है, पर यहाँ पे uam नंबर मांग रहा है। तो आपको uam नंबर कहाँ से मिलेगा, तो वो सर्टिफिकेट्स मैं आपको दिखाता हूँ। एम एच ट्वेंटी सिक्स दोनों का ये सेम रहेगा। और इसके नीचे देखिए Udyog Aadhaar मेमोरेंडम में बोल के लिखा हुआ है यहाँ पे एम एच ट्वेंटी सिक्स, उसके नीचे देखेंगे यहाँ पे तो serial number one, unit name Bhagat Techno, यहाँ पे आपको सीरियल नंबर वन में मिलेगा। ये देखिए ये जो है आपको ये आपका आधार का Udyog Aadhar का नंबर है, तो आपको ये नंबर वहाँ पे इनपुट करना है। यहाँ पे देखिए एम एच ट्वेंटी सिक्स डी, बाकी का आगे का जो zero zero one zero eight nine two ये पूरा सेम रहेगा। तो मैं वहाँ से लेके यहाँ पे वो नाम जो भी नंबर है वो नंबर को मैं यहाँ पे इनपुट करता हूँ और मोबाइल नंबर जो आपके आधार का, जो आपने UDYAMI में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड किया है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, वेरीफाई एंड सेव। ये जैसे करेंगे ये MSME का आपका डिटेल्स पहले अपडेट नहीं था, अभी वो अपडेट हो चुका। और अभी एक नया आया है डी ओ ई ऑर्डर कंप्लायंस। तो डी ओ ई ऑर्डर कंप्लायंस यदि आपको है तो आप यहाँ पे दो ऑप्शन है, पहला और दूसरा। तो आपको यहाँ पे आप यदि आप within a from such a country, यदि आप अपने कंट्री के अकॉर्डिंगली ही परचेज कर रहे हैं, कोई भी चीज़ बाहर से परचेज नहीं करते, सब कुछ आपका in short made in India है, तो आप फर्स्ट वाले में क्लिक कीजिए, या फिर आप बाहर से कोई भी चीज़ प्रोडक्ट कर, क्लिक करते हैं तो आप नीचे वाले में क्लिक कर सकते हैं। ये डी ओ ई ऑर्डर कंप्लायंस के बारे में और भी डिटेल्स में हम एक नेक्स्ट वीडियो आपके सामने लाएँगे, जहाँ पे इस दोनों के बारे में बताएँगे। बेसिकली ये दोनों क्या बताने के लिए अब हुआ है, ये अभी आपके फॉर्म पे नया अपडेट्स हुआ है, आप कभी भी इसको चाहे तो बदल सकते हैं, तो भी इजी से हो जाता है। जैसे कि आप जो भी आपको चाहिए, यदि आप विद इन इंडिया करते हैं तो फर्स्ट वाला में क्लिक कीजिए, सबमिट कीजिए, ओ टी पी आएगा, ओ टी पी इनपुट कर दीजिए और ये आपका कंप्लायंस का कॉलम आपका अपडेट हो जाएगा। थैंक यू. यदि आप हमारे चैनल में हैं, नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।